क्यों को मेरा क्रांतिकारी जय भी निला स्लाम शाथियों कैसे हैं आप लोग में उमीद करता हूं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे शाथियों आज किस वीडियो में फिर से वही गुटका भाई के बारे में बात करने के लिए आया हूं शाथियों आज मैं स्टूडियों म मुसल्मानों के भीस में यह लड़ाई और जगड़े करवाने की कोशिस कर रहा है जहर घोलने का काम कर रहा है यह कह रहा है संत्र विदास जी को जूता सीने के लिए किसने बोला था पहली वाद तो मेरी यह सुन ले तू कि संत्र शिरोमडी रविदास जी जब जूता सिल रहे थे तो यह ब्रामट समास का था पंडित था पंडित जी जा रहे थे गंगा अशनान करने के लिए जब गंगा अशनान करने वो जा रहे थे तो उन्होंने बोला कि रविदाश तुम भी चलोगे तो रविदाश जी ने कहा कि मैं नहीं जाओंगा और कुछ पैसे ले जाओ गंगा मा को मेरी तरफ से फेड़ दे देना तो गंगा जी को वो पैसे दिये थे चठाने के लिए पंडित को कि गंगा जी में जाकर डाल देना उसके बाद साथियों गंगा जी खुद प्रगट हुई और प्रगट होने के बाद उन्होंने उस पैसे के बदले में उस ब्रामण समास के उस पंडित को उन्होंने एक सोने क पंडित ने संत्रशिरो और मडी रविदास जी को उसने कंगन नहीं दिया ठीक है कहानी बहुत लंबी है तुझे बता रहा हूं कि मेरे पास बहुत कम टाइम है साथी हो तो सबसे पहले मैं तुझे बतारा हूं कि तुम लोग सुरू से हमारे साथ चल करते हुए हम लोगों की ऊपर अतूयाचार करते हुए चले आये ओल। समाज के छत्री समाज के बैस समाज के तो हम लोग कैसे जान ले कि मुसल्मान समाज के लोग करते हैं चलो मुसल्मानों से भी कोई दिक्कत नहीं है मुसल्मान समाज के लोग अगर इस तरीके से करते हैं तो उनसे भी निपटेंगे ऐसी बात नहीं है लेकिन मुसल्मान समाचिक भाई हमारे लोगों के साते इस तरीक था अन्याय कभी किये थशी का मांते नहाँ और तेरी वजह से यह सोच कि तू अगर जहर उगलेगा और लोगों के बीचों में घोलने घोलने का काम करें तो यह तेरा कभी सही नहीं होगा और जो तुम लोग पहनते हैं और तुम लोग नीले को पसंद करते ओंक्ते हो यह जिन लोग ये लोग क्या थे तो ये मैं आप लोगों से बात करने के लिए तो जय भी